दुख का अधिकार। मनुष्यों की पोशाकें उन्हें विभिन्न श्रेणियों में बांट देती हैं। जो इंसान लोग के जो कपड़े होते हैं ना, उनको अलग अलग class में बांट देती है, डिवाइड कर देती है। प्रायः पोशाक ही समाज में मनुष्य का अधिकार और उसका दर्जा निश्चित करती है। प्रायः यानी अक्सर पोशाक कपड़े ही समाज में, सोसाइटी में इंसान लोग का अधिकार यानी उनके राइट्स और उनका दर्जा यानी उनके class को निश्चित करती है, यानी डिसाइड करती है कि वो कैसे हैं, उनका कपड़ा डिसाइड करता है। वह हमारे लिए अनेक बंद दरवाजे खोल देती है। अगर कोई बंद दरवाज़ा है तो वो भी खोल देती है अगर आपका कपड़ा अच्छा है, है ना। परंतु कभी ऐसी भी परिस्थिति आ जाती है कि हम ज़रा नीचे झुककर समाज की निचली श्रेणियों की अनुभूति को समझना चाहते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा सर्कमस्टेंसेस भी आ जाता है लाइफ में जब हम खुद चला कर चाहते हैं कि सोसाइटी के जो निचली श्रेणी यानी कि जो नीचे class के लोग रहते हैं उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं, उनके जो एक्सपेक्टेशंस हैं, उनको हम समझना चाहते हैं, उनके प्रॉब्लम्स को हम खुद महसूस करना चाहते हैं, लेकिन उस समय क्या हमें, हम पे बंधन और अड़चन बन जाती है, वो होती है पोशाक। ये इंपॉर्टेंट है कि पोशाक ही बंधन और अड़चन बन जाती है, यानी रुकावट का कारण बन जाती है। जैसे वायु की लहरें कटी हुई पतंग को सहसा भूमि पर नहीं गिरने दे, गिर जाने देती। जैसे कि जो काइट होता है उसको क्या होता है कि जो वायु यानी हवा उसको अचानक से ज़मीन में गिरने नहीं देती है, वो वायु जो हवा होती है वो पतंग को लहराती रहती है हवा में ही। उसी तरह कुछ स्पेशल सर्कमस्टेंसेस यानी खास परिस्थितियों में हमारी पोशाक हमें झुक सकने से रोक सकती है, रोके रहती है, यानी कि हमारे जो कपड़े हैं हमें नीचे झुकने नहीं देते हैं। अब आइए कहानी जानते हैं इसके पीछे का। बाजार में फुटपाथ पर कुछ खरबूजे डलिया में, यानी कि कुछ खरबूजा डलिया में, ये डलिया में और कुछ ज़मीन पर बिक्री के लिए, कुछ ज़मीन पर बिक्री के लिए जान पड़ते हैं, यानी सेल बिक्री के लिए ये औरत लेके बैठी हुई है। खरबूजे के समीप यानी पास में एक अधेड़ उम्र की औरत बैठी रो रही है, यानी थोड़ी एजेड है, है ना, वो बैठी रो रही है। खरबूजे बिक्री के लिए थे, सेल के लिए थे, परंतु उन्हें खरीदने के लिए कैसे कोई आगे बढ़ता, पर उन्हें कोई खरीद नहीं रहा था। क्यों नहीं खरीद रहा था? खरबूजे को बेचने वाली तो कपड़े से मुंह छिपाए सिर को घुटने पर रखे फफक फफक कर रो रही थी, क्योंकि ये जो खरबूजे बेचने वाली है वो फफक फफक के यानी खूब जोर जोर से, मतलब फफक फफक के मतलब कि ऐसे करके जो होता है ना रोना, वो वैसे वो मुंह छुपाकर रो रही थी कि इसमें घुटनों में रो रही, घुटनों में मुंह छुपाकर रो रही थी, ठीक है। पड़ोस की दुकानों के तख्तों पर बैठे या बाजार में खड़े लोग घृणा से उस स्त्री के संबंध में बातें कर रहे थे, यानी कि आसपास के दुकान के लोग जो बैठे हुए थे वो ज़्यादा नफरत की से उस स्त्री यानी वो लेडी के बारे में बात कर रहे थे। उस स्त्री का रोना देखकर मन में एक व्यथा सी उठी, है ना। लेखक के मन में व्यथा सी क्यों उठी? क्योंकि वो स्त्री रो रही थी। व्यथा यानी कि उसके अंदर में एक अचरज वो हुआ कि जानते हैं कि एक क्यूरियोसिटी हुआ कि जानना चाहते हैं कि उसका रोने का कारण क्या है।
पर उसके रोने का कारण जानने का उपाय क्या था? फुटपाथ पर उसके समीप बैठ सकने में मेरी पोशाक की व्यवधान खड़ी हो गई थी। क्या चीज़ उसके, क्या चीज़ उसको रोक रही थी? उसकी पोशाक, उसकी कपड़ा उसको रोक रहा था कि वो नीचे झुककर उसे कैसे बात करेगा कि आप क्यों रो रही हैं, ठीक है। कभी कभी कोई चाहते हुए भी किसी की मदद नहीं कर पाता है इसी कारण से, क्योंकि पोशाक की व्यवधान बन पड़ती है। एक आदमी ने घृणा से एक तरफ थूकते हुए कहा, क्या ज़माना है, जवान लड़के को मरे पूरा दिन नहीं बीता और बेहया दुकान लगाकर बैठी। यानी दुकान लगा के यानी वो खरबूजे बेचने निकली थी ना, और क्यों उसका लड़का मर गया था, पूरा एक दिन भी नहीं बीता था। दूसरे साहब ने अपनी दाढ़ी खुजाते हुए कहा, अरे जैसी नियत होती है अल्लाह भी वैसी ही बरकत देता है। सामने के फुटपाथ पर खड़े एक आदमी, यानी कि जैसी करनी वैसी भरनी टाइप से बोल रहे हैं, लेकिन ऐसी बातें इस समय में बोलना अच्छा नहीं होता है, क्योंकि वो लड़की, वो औरत का बच्चा मर गया है और उसने खरबूजा भेजने का क्यों सोचा बाजार में जाकर उसी दिन, उसके पीछे भी कोई कारण हो सकता है। तो बिना किसी कारण जाने हमें किसी को जज नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं कि वो कारण क्या था। सामने के फुटपाथ पर खड़े एक आदमी ने दिया सिलाई से, यानी कि माचिस की तीली से कान खुजाते हुए कहा, अरे इन लोगों का क्या है, ये कमीने लोग रोटी के टुकड़े पे जान देते हैं, इनके लिए बेटा बेटी खसम लुगाई धर्म ईमान सब रोटी का टुकड़ा है, यानी कि रोटी के टुकड़े के लिए लोग कुछ भी कर सकते हैं, ऐसा वो आदमी बोल रहा था। परचून की दुकान पर बैठे लाला जी ने कहा, परचून की दुकान यानी ग्रोसरी शॉप की दुकान में लाला जी बैठे हुए थे, वो बोलते हैं, अरे भाई उनके लिए मरे जिए का कोई मतलब नहीं है, पर दूसरे के धर्म ईमान का तो ख्याल करना चाहिए, यानी कि बेटे को मरे अभी तेरह दिन भी नहीं हुआ है, बेटे के मरने पर थर्टीन डे का सूतक लगता है, ठीक है, और यहाँ पर सड़क पर बाजार में आकर खरबूजे बेचने बैठ गई है, वो लाला जी ने कहा। हज़ार आदमी आते जाते हैं, कोई क्या जानता है कि इनके घर में सूतक है? कोई इसके खरबूजे खा ले तो उसका धर्म ईमान, उसका ईमान धर्म कैसा रहेगा, क्या अंधेर है, मतलब क्या क्या स्थिति आ गई है, ऐसे करके वो बोल रहा है, यानी घृणा की स्थिति, घृणा टाइप बोल रहा है वो। पास पड़ोस की दुकानों से पूछने पर पता लगा उसका तेईस बरस का, तेईस यानी ट्वेंटी थ्री ईयर्स का जवान बेटा था। घर में उसकी बहू यानी उसकी वाइफ थी, और मतलब वो लड़का की और ये औरत की बहू हो गई ना, पोता पोती थे। लड़का शहर के पास डेढ़ बीघा, वन एंड हाफ है ना, डेढ़ बीघा ज़मीन पर कचियारी कर कर यानी खेती कर कर परिवार का निर्वाह करता था। खरबूजे की डेलिया बाजार में पहुंचाकर कभी लड़का स्वयं सौदे पर बैठ जाता था, यानी बिक्री करने बैठ जाता था, कभी माँ बैठ जाती थी। लड़का परसों सुबह मुंह अंधेरे बेलों में से पके खरबूजे चुन रहा था, पका हुआ खरबूजे चुन रहा था सुबह सुबह। गीली मेड़ की तरावट में विश्राम करते हुए, साइड में जगह होता है वहाँ पर विश्राम करते हुए, आराम करते हुए, रेस्ट करते हुए एक सांप, एक सांप पे उस लड़के का पैर पड़ गया, सांप ने लड़के को ढस लिया, इसके कारण से उसकी मृत्यु हो गई। तो लड़की की मृत्यु क्यों हो गई, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में आपके। तो गीली मेड़ की तरावट में विश्राम करते हुए एक सांप ने लड़के को डस लिया था। सांप की, सांप को सांप के ढसने के कारण से लड़की की मृत्यु हो गई थी। सांप ने लड़के को डसा था, ठीक है ना। लड़के की बुढ़िया माँ बावली हो गई, यानी कि पूरी पागल की तरह हो गई और ओझा को बुला लाई। झाड़ना फूकना हुआ, नागदेव की पूजा हुई। पूजा के लिए दान दक्षिणे चाहिए, पैसा चाहिए, दान दक्षिणा देना है भैया, है ना। घर में जो कुछ आटा था और अनाज था दान दक्षिणा में उड़ गया। माँ बहू और बच्चे भगवाना से लिपट लिपट कर, यानी जो उसके बेटा था उसे भगवाना से लिपट लिपट कर बहुत रोए, पर भगवाना जो एक दफ़े चुप हुआ, उसका जो बेटा एक दफ़ा चुप हुआ फिर ना बोला, क्योंकि वो मर गया था। सर्प के विष से उसका सब बदन काला पड़ गया था। क्या होता, सब बदन काला पड़ गया था, क्यों? क्योंकि जहर से। जिंदा आदमी नंगा भी रह सकता है, परंतु मुर्दे को नंगा कैसे विदा किया जाए? सही बात है, क्योंकि उसको एक कपड़ा तो नहीं पड़ेगा ना कफन के लिए, बजाज की दुकान से एक नया कपड़ा लाना ही पड़ेगा, चाहे उसके लिए माँ के हाथों की छन्नी कखनी, यानी कि चूड़ी कक, जो चूड़ी होता है ना हाथ का, वो भी क्यों ना बिक जाए, लेकिन वो तो करना ही पड़ेगा, जो रिवाज होता है वो तो करना ही पड़ता है। भगवाना परलोक चला गया, दूसरे लोक चला गया। घर में जो कुछ चूनी भूसी बची थी, जो खाने पीने का जो भी सामान था उसके साथ चली गई, जो पैसा था वो भी उसके साथ चला गया। बाप नहीं रहा तो क्या हुआ, यानी कि वो पोता पोती है ना, उसके बाप नहीं रहा तो क्या हुआ। लड़के सुबह उठते ही भूख से बिलबिलाने लगे। दादी ने उन्हें खाने के लिए खरबूजे दे दिए, लेकिन बहू को क्या देती। बहू का बदन बुखार से तवे की तरह तप रहा था, फीवर था। अब बेटे के बिना बुढ़िया को दोवनी चवन्नी भी कौन उधार देता। ये भी एक आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि बुढ़िया को कोई भी उधार क्यों नहीं देता था, क्योंकि उसका बेटा मर गया था और पैसे ना मिलने के डर से, वापस ना मिलने के डर से उसे कोई उधार नहीं देता था। आप ये लिखोगे। बुढ़िया रोते रोते और आंखें पोंछते पोंछते भगवाना के बटोरे हुए खरबूजे दलिया में समेट कर डलिया में समेट कर बाजार की ओर चली और चारा भी क्या था। तभी वो बाजार में आकर वो खरबूजे बेच रही थी, क्योंकि वो करती भी क्या। सुबह तो वो लड़के जो बच्चे थे वो भूख से बिलबिलाने लगे, बहू बीमार थी, बुखार था, उसको खाने के लिए क्या देती, तो मरता क्या ना करता। जब इंसान के ऊपर मुसीबत आती है ना तो वो सब सब रस्म रिवाज जो भी होता है ना वो एक धरे रह जाते हैं, ठीक है। बुढ़िया खरबूजे बेचने का साहस कर कर आई थी, हिम्मत कर कर आई थी, पर सिर पर चादर लपेटे, सिर को घुटने पर टिकाए हुए फफक फफक कर रो रही थी। कल जिसका बेटा चल बसा, आज वह बाजार में सौदा बेचने आई है। हाय रे पत्थर दिल। अब बताइए वो पत्थर दिल थी कि नहीं थी? आप खुद बताइए कि ऐसा बोलना क्या सही रहेगा? उस पुत्र वियोगिनी, मतलब पुत्र वियोगिनी जिसका बेटा चला गया, पुत्र यानी बेटा का दुख का अंदाजा लगाने के लिए वो जो राइटर है ना उसको किसकी याद आ गई? अपने पड़ोस में पुत्र की मृत्यु से दुखी माता की बात सोचने लगा। एक और लेडी जो कि संभ्रांत महिला थी, यानी रिच पैसे वाली थी, और उसके पुत्र की मृत्यु हो गई थी, कंपेयर कर रहा है, ठीक है, कि उसको मरे अढ़ाई बरस मास तक जब उसका पुत्र मर गया था तो वो टू एंड हाफ महीना तक पलंग से भी नहीं उठी थी वो लेडी। उसे प, उन्हें पंद्रह पंद्रह मिनट बाद पुत्र वियोग से मूर्छा आ जाती थी, यानी बेहोश हो जाती थी, मूर्छा। और मूर्छा ना आने की अवस्था में आंखों से आंसू ना रुकते रुक सकते थे, यानी इतना रोती थी वो संभ्रांत महिला जो थी। दो दो डॉक्टर हरदम सिरहाने बैठे रहते थे, डॉक्टर पास में बैठे रहते थे, हरदम सिर पर बर्फ रखी जाती थी। शहर भर के लोगों के मन उसका मन उस मतलब पूरा शहर का लोग, पूरा सिटी का लोग वो देखकर द्रवित हो गया था, यानी शॉक्ड हो गया था कि ऐसा भी पुत्र शोक होता है, यानी कि ऐसा भी बेटे के जाने का दुख होता है किसी को भी कि वो पलंग से नहीं उठ सकती थी, पंद्रह पंद्रह मिनट में वो बेहोश हो जाती थी, बेहोश नहीं होने की स्थिति में आंखों के आंसू नहीं रुकते थे, दो दो डॉक्टर सिरहाने बैठे रहते थे। और इस औरत को देखो, हाय रे ये औरत जो पत्थर दिल है, जो बेटे को मरे एक भी दिन नहीं हुआ और वो खरबूजे बेचने आ गई है, ऐसा कंपेयर किया गया है, ठीक है। लेकिन दोनों महिलाओं का कंडीशन अलग-अलग है। वो एक संभ्रांत महिला थी, उसके घर में सुख सुविधा थे, लेकिन इसके घर में सुख सुविधा नहीं है, इसीलिए उसको ऐसा करना पड़ा, ठीक है। जब मन को सूझ का रास्ता नहीं मिलता तो बेचैनी से कदम तेज हो जाते हैं। तो ये क्या है, ये जो राइटर है वो तेज़ी से कद-, कदम बढ़ रहे हैं इसके। उस हालात में नाक ऊपर उठाए, अपने आप का नाक को ऊपर उठाकर राह चलतों से ठोकरे खाता में चला जा रहा था। बीच में ठोकर लग रहा है, आ लेकिन नाक नीचे नहीं होनी चाहिए, ठोकरे खाते में चला जा रहा था, ठीक है। और क्या सोच रहा था, शोक करने यानी दुख मनाने, गम मनाने के लिए भी सहूलियत चाहिए, यानी फैसिलिटीज़ चाहिए। फैसिलिटी होता तो भैया डेढ़ ढाई बरस क्या, ढाई मास क्या, ढाई बरस दुख मनाओ ना, लेकिन आपके पास में सहूलियत ही नहीं है। घर में एक बेटा चला गया तो क्या पोता पोती नहीं है, बहू है, उनको भी तो खाना देना है ना, तो वो खाना कैसे खाएंगे अगर आप काम करने नहीं निकलेंगे तो। इसीलिए वो औरत बाहर निकली खरबूजा बेचने, और दुखी होने का भी एक अधिकार होता है। इसीलिए ये जो गरीब महिला थी उसको दुख होने का भी राइट्स नहीं था, और जो संभ्रांत महिला होती है उनको दुख, और जो संभ्रांत महिला थी इस कहानी में उसको दुख होने का राइट्स था, दुखी होने का राइट्स था, तो वो दुखी मना रही थी ढाई बरस तक। लेकिन शोक करने, गम मनाने के लिए भी फैसिलिटी चाहिए और दुखी होने के लिए का भी एक अधिकार होता है। बहुत ही खूबसूरत सा कहानी है, मतलब बहुत ही झकझोर देने वाला कहानी है, मन में विचार पैदा कर देने वाला कहानी है। आप, उम, बताइए कि, उम, आपको कैसा लगा ये चैप्टर, और अगर आपको क्वेश्चन आंसर्स भी अगर डिस्कस करना आप अगर चाहते हैं तो मैं ज़रूर अगर, उम, करूँगी क्वेश्चन आंसर भी डिस्कस, तो आप मुझे बता दीजिएगा तो मैं अपलोड कर दूँगी वो भी। Thank you so much for watching. अगर आप चैनल में नए तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए।